मेनली पाँच तरीके के जो स्कैम हैं जो सीनियर सिटीजन के ऊपर पिछले तीन साल के अंदर सबसे ज्यादा बड़े हैं, वो आप जान लीजिए। पहला जो स्कैम है वो है वीडियो कॉल ब्लैकमेलिंग का। एक सीनियर सिटीजन के नंबर पे एक वीडियो कॉल आएगा, जैसे ही वो फोन उठाएँगे वहाँ पे एक फीमेल या मेल कोई लड़का या लड़की होंगे और वे कोई एक्शन करेंगे जिससे उनकी इमेज के ऊपर वो प्रहार करने की कोशिश करेंगे और बाद में उनको ब्लैकमेल करेंगे। इस वीडियो कॉल के अंदर वो बस उनका स्क्रीनशॉट ले लेंगे और बाद में ब्लैकमेलिंग करेंगे, उनसे पैसे लेने की कोशिश करेंगे। और इस मामले में ध्यान रखा जाए कि जो सीनियर सिटीजन का डेटा होता है वो क्रिमिनल के पास पहले से होता है कि इनके पास कितने पैसे हैं। तो अगर क्रिमिनल जो इंसान वो बोलता है मेरे पास इतने पैसे नहीं है, उनको पता है आपके पास कितने पैसे हैं और कितने वो आपसे ऐंठ सकते हैं। दूसरा जो स्कैम है वो है आपका फेक पेंशन स्कैम, जहाँ पे ये आपका आपकी जो लाइफ टाइम की सेविंग मनी है उसको किसी प्राइवेट इक्विटी के अंदर या प्राइवेट चीज के अंदर पेंशन स्कैम बना के आपको बोलते हैं आप इतने पैसे पर मंथली दीजिए, हम आपको इतना रिटर्न दे, दे देंगे। और कुछ महीने वो देते भी हैं उसका, लेकिन तीसरे मंथ में ला, ज्यादा लालच देके कि बड़ा मोटा अमाउंट लेके वो गायब हो जाते हैं। तीसरी जो स्कैम जो ये करते हैं वो है आइडेंटिटी थेफ्ट, जिसके अंदर ये आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड या ऐसी छोटी-छोटी इंफॉर्मेशन नंबर ऑफ पॉइंट्स पे कलेक्ट करते हैं। एक कॉल में आपसे सिर्फ आधार कार्ड पूछा जाएगा कि मैं बैंक से बोल रहा हूं और कोई और इंफॉर्मेशन नहीं पूछी जाएगी। हफ्ते बाद फिर एक कॉल आएगा और ऐसे ऐसे करके जब इनके पास आपकी आइडेंटिटी को प्रूव कर रहा है, रेप्लिकेट करने के लिए इंफॉर्मेशन आ जाती है, उसको यूज करके ये आपकी जो पेंशन है उसको किसी और अकाउंट में ट्रांसफर कर लेते हैं। तो इसके साथ पूरी आपकी जिंदगी की जमा पूंजी है वो सारी किसी और अकाउंट में चले जाती है। और यूजुअली जो सीनियर सिटीजन होते हैं उनको पता नहीं होता बेचारों को कि कैसे इस चीज को रिपोर्ट किया जाए, और कई बार तो उनको ये भी नहीं पता होता पैसा ट्रांसफर हो भी चुका है, क्योंकि बैंक से कई बार उनको कॉल नहीं आता। लास्ट जो चीज है जो सबसे बड़ा स्कैम है, क्योंकि डिजिटलाइजेशन हो रही है, हर बंदा ऑनलाइन पेमेंट करता है, चाहे वो सब्जी लेने जा रहा है या कुछ करने जा रहा है, तो जो सीनियर सिटीजन होते हैं उनकी जो अवेयरनेस है मोबाइल वॉलेट्स की पेमेंट्स को लेके वो थोड़ी नहीं है, जिसकी वजह से जैसे अभी आपने एक जो स्कैम बताया जिसके अंदर कॉलर को बोला गया कि आपका एक रुपया कटेगा, तो जब पेमेंट हम देते हैं तब हमें कुछ ओटीपी भरना नहीं होता, जब लेते हैं तो तब, सॉरी, जब देते हैं तब ओटीपी भरना होता है, जब हमने कोई पेमेंट लेनी होती है तो हमें कोई ओटीपी, कोई पिन कोड नहीं देना होता। तो अगर ये पाँच तरीके के जो फ्रॉड हैं इनका यूजर ध्यान रखे तो काफी हद तक वो सतर्कता बरत के अपने आप को इससे प्रोटेक्ट कर सकते हैं।